Rajasthan की राजधानी जयपुर के राजस्थान कॉलेज में नमाज पढ़ने का मामला तूल पकड़ रहा है। मामले को लेकर कई तरह की प्रतिक्रियाएं आ रही हैं, अलग-अलग प्रतिक्रियाएं लोग दे रहे हैं और वीडियो भी वायरल हो रहे हैं। वीडियो में कुछ स्टूडेंट्स वहां पर नमाज पढ़ते नजर आए हैं, तो वहीं कुछ बाहरी लोग नमाज पढ़ने वालों के साथ खड़े नजर आए हैं, उनकी आवाज़ उठाते नजर आए हैं। नमाज पढ़ने से जब कॉलेज प्रबंधन ने रोका है तो बाहरी लोगों ने आकर के वहां पर जगह की मांग की है कि नमाज पढ़ने के लिए जगह दी जाए। इस तरह के वीडियो भी वायरल हो रहे हैं। हालांकि वीडियो में एक ही स्टूडेंट नमाज पढ़ता नजर आ रहा है, जबकि बात यह भी सामने आ रही है कि तीन स्टूडेंट ने वहां नमाज पढ़ी, लेकिन जब उन्हें नमाज पढ़ने से रोका गया, इस जो कॉलेज प्रबंधन था उसने जब उनको रोका तो वहां जो बाहरी लोग हैं उन्होंने आकर इस जो कॉलेज प्रबंधन है उसके साथ बातचीत की, बड़े गर्म लहजे में बातचीत की और ये कहा कि हमें क्यों नहीं यहाँ पर नमाज पढ़ने की जगह मिलनी चाहिए, क्योंकि जब हम कॉलेज परिसर में घुसते हैं तो घुसते ही वहाँ अर्चना करना, मतलब साफ तौर पर यह कहा जा रहा है कि मंदिर है, अर्चना की बात हो रही है तो मंदिर की बात होती है। तो ऐसे में ये एक कंपटीशन खड़ा हो गया है कि अगर यहाँ मंदिर है तो यहाँ नमाज पढ़ने की भी जगह हो, यहाँ पर अलग से हो सकता है मस्जिद बनाने की जगह हो। इस तरह की मांग सामने रखी, लेकिन वो मांग रखने वाले लोग वो नहीं थे जो राजस्थान कॉलेज के स्टूडेंट हैं। राजस्थान कॉलेज के स्टूडेंट नमाज पढ़े, नमाज पढ़ने के दौरान जब बात रोकने की हुई, विरोध करने की हुई, तो बाहर के लोगों को फ़ोन करके बुलाया गया और उन्होंने आकर उसमें हस्तक्षेप किया। यहाँ फिर विरोध खड़ा हुआ ABVP का। ABVP ने कहा कि अगर इस तरह का घटनाक्रम होता है तो वो सांप्रदायिक सौहार्द को बिगाड़ता है। और जाहिर सी बात है, अगर किसी कॉलेज परिसर में या स्कूल परिसर में, किसी विश्वविद्यालय परिसर में इस तरह की घटनाएं होती हैं जो सांप्रदायिक रंग लेने लगती हैं, तो फिर वहां अध्ययन करने वाले विद्यार्थियों के लिए काफ़ी सारी दुविधाएं बढ़ जाती हैं। दूसरी दिशा की तरफ प्रभावित होने लगता है विद्यार्थी जो विद्या का अर्जन करने के लिए कॉलेज में पहुंचते हैं, वहां अगर इस तरह की घटनाएं होंगी, उनका राजनीतिकरण होगा, तो फिर सवाल खड़े होना लाजमी है। क्योंकि जो बाहरी व्यक्ति इब्राहिम बताया जा रहा है वो इब्राहिम एनएसयूआई का कार्यकर्ता रहा है, जैसा कि इब्राहिम ने हमें बताया। 2017 तक वह सक्रिय कार्यकर्ता रहा, पदाधिकारी भी रहा एनएसयूआई का। ऐसे में एनएसयूआई का संबंध सीधे सीधे कांग्रेस का एक आ, आ, घटक कहा जाता है एनएसयूआई को, जो कि छात्र संगठन है। वहां ABVP उसके विरोध में खड़ी हो जाती है। ABVP से जब हमने बात की है तो उन्होंने कहा है कि ये बिल्कुल नहीं होने दिया जाएगा, ये पब्लिक स्टंट है, बाहर के लोग आकर के आ, बहुत कम समय में एक बड़ी उपलब्धि लेने के लिए इस तरह का काम कर रहे हैं, इस तरह की घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं, बाहर के लोग इन्वॉल्व हो रहे हैं, तो ये चिंताजनक विषय है। उन्होंने कहा कि सांप्रदायिक सौहार्द को बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है। हमने ABVP के जो प्रदेश मंत्री हैं होशियार मीणा, उनसे भी बातचीत की। उन्होंने कहा अगर ऐसा होता है तो हम हमारा विरोध दर्ज करवा रहे हैं, उसके बावजूद भी अगर ऐसा होता है और कॉलेज प्रबंधन उस पर ध्यान नहीं देता है तो फिर हम चुप नहीं बैठेंगे, ईंट से ईंट बजा देंगे। अब ईंट से ईंट बजाने की जब बात आती है तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह की दिशा में ये कॉलेज का परिसर जाने वाला है। विद्यार्थी संगठन जब ईंट से ईंट बजाने लगेंगे तो फिर विद्या कहाँ जाएगी, ये भी सोचने का विषय है। इसलिए तुष्टिकरण ना हो, ये हो कि स्टूडेंट पढ़ने के लिए आता है, पढ़े। धार्मिक भावनाएं भड़काकर राजनीतिक फायदा लेने की कोशिशें इस तरह के घटनाक्रमों को अंजाम देती हैं, तब जाकर इस तरह की तस्वीरें बनती हैं जो जयपुर के राजस्थान कॉलेज में बनी हैं। बताया जा रहा है कि जिसने नमाज पढ़ी उसका नाम सोहेल है और सोहेल के और दो साथियों ने भी नमाज पढ़ी जिन्होंने पार्किंग में पढ़ी थी। सोहेल गार्डन में बैठ के नमाज पढ़ रहा था, लेकिन जब प्रबंधन ने उनको रोकने की कोशिश की कि भाई आप कहीं दूसरी जगह जाकर सेफ पॉइंट पर जाकर नमाज पढ़ सकते हैं, सार्वजनिक रूप से नमाज ना पढ़ें, ऐसे में सोहेल ने कॉल किया अपने साथियों को। इब्राहिम उसका साथी बताया जाता है, इब्राहिम वहां पहुंचा, पांच सात लोग और इकट्ठे हो गए। उन्होंने विरोध दर्ज कराया कि क्यों नहीं हम यहाँ नमाज पढ़ सकते हैं, क्यों नहीं यहाँ जो अर्चना होती है उनका विरोध किया जाता है, नमाज से तुम्हें क्या तकलीफ है, हमें अलग से एक परिसर दिया जाना चाहिए, परिसर की मांग वो करने लगे। तो कॉलेज परिसर में अगर धार्मिक स्थानों को जगह दी जाएगी तो फिर शिक्षा का माहौल बिगड़ेगा, ये तय है। क्योंकि राजस्थान सरकार पहले भी एक आदेश निकाल चुकी है जिसमें उसने कहा है कि थानों के अंदर जो थाना परिसर हैं उनके अंदर से धार्मिक स्थल हटाए जाएं, धार्मिक स्थल वहां नहीं बने। ABVP ने अपना विरोध दर्ज कराया कि ठीक है, उन्होंने ये ऑर्डर निकाला तो क्या सरकार वहां नमाज पढ़ने की अनुमति देती है जो कि कॉलेज परिसर है? तो ऐसे में आरोप प्रत्यारोपों का दौर जारी है। राजस्थान में ये मामला तूल पकड़ रहा है, अब इसका राजनीतिकरण किया जा रहा है। राजनीति से भी आवाजें आने लगी हैं, राजनीतिक दलों की आवाजें आने लगी हैं, लोग अपनी अपनी बातें रख रहे हैं। कोई गहलोत सरकार पर तुष्टिकरण का आरोप लगा रहा है कि गहलोत सरकार तुष्टिकरण करती है, अब उनका वोट बैंक है, ये माना भी जाता है कि अल्पसंख्यक उनके वोट बैंक रहे हैं। लेकिन जो भी है, कुल मिलाकर यह कहा जा सकता है कि शिक्षा का अगर राजनीतिकरण धार्मिक आधार पर होने लगेगा तो फिर शिक्षा रसातल को चली जाएगी। जो दूर दराज से, गांव से, क्योंकि राजस्थान मरुधरा है, धोरों की धरती से, छोटी छोटी ढाणियों से लोग वहां पढ़ने आते हैं और पढ़ने की बजाय उनको राजनीति के सांचे में गढ़ने की कोशिश की जाएगी तो फिर बहुत ही चिंताजनक विषय है वो विषय जो उस कॉलेज में पढ़ाया नहीं जाना चाहिए और छात्र पढ़ रहे हैं।